हेलो दोस्तों, अगर आपके पास आप नवरात्रों में जो हम जोत जलाते हैं उसके लिए अगर आपको चिमनी नहीं मिल रही है, यानी कि जो हमें उसके ऊपर से चिमनी रखनी है, हवा चलती है थोड़ा सा, तो उससे क्या होता है कि आपको जो जोत होती है उसको बुझने का थोड़ा डर रहता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे मैंने एक प्लास्टिक का डब्बा लिया है जो ऊपर और नीचे से थोड़ा सा इकसार है, यानी कि जो इक्वल है, उसको हम दोनों साइड से कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चाकू को गर्म कर लिया है और उसकी मदद से मैं इसको कट कर रही हूँ। आप ऐसे भी कर सकते हैं अगर आप गर्म नहीं करना चाहते हैं, लेकिन अगर आप गर्म करके इसको थोड़ा काटेंगे तो बहुत ही ईजी तरीके से कट जाएगा, या फिर आप जो कटर आता है काटने का उससे भी आप कट सक काट सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आगे से भी इसको, मैंने ऊपर वाली साइड से भी कट कर दिया और नीचे की साइड से भी इसको कट कर दिया है। तो यहाँ पर हमारी जो चिमनी है वो बनकर तैयार है और बहुत ही प्यारी बनेगी। तो यहाँ पे देखिए, आप इस पर लेस वगैरह भी लगा सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो, बाहर की साइड से अगर इसको डेकोरेट करना चाहते हैं तो। यहाँ पे मैं रखने वाली हूँ सिंपल, क्योंकि इसमें जो जोत है ना वो बाहर से इतनी ट्रांसपेरेंट है, वो बहुत ही दिखाई देगी बिल्कुल। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे ये ट्रांसपेरेंट वाला लिया है। और ये, ये जो चिराग है ना इससे काफ़ी बड़ा है और बिल्कुल इसको कवर कर रहा है बहुत ही अच्छे से। तो यहाँ पे मेरे पास जो पूजा के सामान है आप देख सकते हैं, ये फ्लावर है जिसके अंदर मैं जो अपना चिराग है ना वो रखूँगी, और ये प्लेट नीचे वाली, और ये हो गया हमारा चिराग यानी कि हमारा दिया जो जोत का है, तो काफ़ी बड़ा है, उसी के हिसाब से मैंने जो चिमनी ली है ना वो ली है। तो यहाँ पे मैं नॉर्मल बत्ती जो होती है रुई वाली कॉटन की, तो उसको हाथ से बना के और इसमें लगा रही हूँ। आप हाँ जो कलावा आता है आप उससे भी बना सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी चलती है, लेकिन ये वाली मुझे रुई वाली होती है ना, मुझे यही वाली अच्छी लगती है। और सुबह मैं रोज़ इसको चेंज कर देती हूँ, जब मुझे जोत के लिए जलाती हूँ तो सुबह मैं इसको चेंज कर देती हूँ। लेकिन इससे क्या होता है कि आप जोत आपकी ना बुझे तो इसके लिए आपको पहले उस जोत से दूसरा चिराग जला लेना होता है। तो यहाँ पे हमने अपना जो चिराग है ना उसको देखो हम सेट कर रहे हैं। इसके पर ऊपर हम अपना दिया रखेंगे और उसके ऊपर अपनी जो हमारी जोत है वो रखेंगे। तो अभी मैंने जो प्लेट है नीचे की वो मैंने अभी अलग रखी हुई है, अभी इसमें नहीं रखी है। तो यहाँ पे हम अपनी जोत जलाएंगे और अपने जो हमारी चिमनी है ना उसको हम दिखाएंगे किस तरीके से हाँ, हमने इसको बनाया है, बहुत ही अच्छी लगी है। तो अगर आपके पास भी चिमनी नहीं है और आप चाह रहे हैं कुछ इस तरह का बनाना, तो आप जो नॉर्मल डब्बा होता है या जो पानी वाली बोतल होती हैं तो आप उससे कट करके उससे भी इसको बना सकते हैं। तो बहुत ही इजी और आसान तरीका है और घरेलू तरीका है कि आप इसको बहुत ही आसान तरीके से घर पे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमारी प्लेट है इसमें हम अपनी जो धूपबत्ती वगैरह हैं वो रख लेंगे, या फिर आप इसको इसके नीचे भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो पूजा की तैयारी है वो हो चुकी है और आप कभी भी जला सकते हैं, ये नहीं कि आप नवरात्र के हिसाब से ही इसको बनाएं। तो यहाँ पे देखिए हम जो हमारी चिमनी है उसको हम इसके ऊपर सेट करेंगे। बहुत ही इजी तरीके से हमारी जो चिमनी है वो तैयार हो गई है बनकर।